हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से welcome आपके अपने चैनल में। तो जी दिन है मंगलवार का, तारीख है तेईस मई, सुबह का टाइम है। दोनों बच्चे जो है वो स्कूल जा चुके हैं और इस वक्त लग गई हूँ मैं अपने घर के कामों में, क्लीनिंग वगैरह करने में, क्योंकि क्या होता है जब तक बेड भरा रहता है ना कपड़ों से और कंबल वगैरह से, कुछ भी कंफर्टर वगैरह कुछ भी रखा हो रहा है, तब तक जो है घर बहुत ही ज़्यादा मैसी नज़र आता है। और सुबह सुबह जिस सब के घरों में यही हाल होता है, बच्चे जो है तौलिया, बच्चे हैं चाहे बड़े हैं, तौलिया लिया वहीं फेंक दिया, टी शर्ट वगैरह तो वरुण तो क्या करता है, टी शर्ट है या पजामी चाहे कुछ भी है, उछाल उछाल के उनसे खेलता है और उसको देख देख के वरुण भी, हिमांक भी जो है वो सीख गया है। तो उनके जाने के बाद जो है किचन का काम आज मैंने पहले निपटा दिया है और किचन का काम निपटा कर मैं उसके बाद अपना झाड़ू वगैरह लगाने में लगी हूँ, अपने बेड वगैरह सेट करूँगी, थोड़ी बहुत क्लीनिंग करूँगी जो डेली बेसिस पे हम क्लीनिंग करते हैं। और क्या है आजकल आंधी वगैरह डेली बेसिस पे बहुत ही ज़्यादा आती है, तो आ, हर रोज़ ही जो है क्लीनिंग करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और नया घर नया रखने के लिए पता है, घर चाहे एक साल पहले बना हो यानी नया हो बिल्कुल, चाहे दस साल पुराना हो, लेकिन घर जो है जब तक उसमें अच्छी सी क्लीनिंग नहीं होती तो वो घर जो है नया घर भी पुराना लगता है। और जब क्लीनिंग डेली बेसिस पे अच्छे से होती है, डेली ना तो चाहे एक दिन छोड़ एक दिन हो, लेकिन कहने का मतलब ये है कि प्रॉपर जब क्लीनिंग होती है तो पुराना घर भी एकदम नया और चमकदार जो है वो लगता है। और डेली बेस पे जो क्लीनिंग होती है उसकी तो बात ही एकदम अलग होती है। घर में मन लगता है, सुकून है, मन में शांति जो है वो बनी रहती है। टाइम से काम सुबह सुबह जब ख़त्म हो जाता है ना तो दिन भर के जितने भी काम होते हैं हमारे शेड्यूल पे लगे हुए जितने भी काम होते हैं कि दोपहर को हमें ये करने, शाम को ये करने हैं, बच्चों को वहाँ लेके जाना या अपने लिए वो काम निपटा कर आना बाहर का, तो सारे काम, क्योंकि पता है सुबह से ही जब हमारा दिन शेड्यूल से शुरू होता है ना तो सारा काम जो है वो बहुत अच्छे से दिन भर, सारा दिन हमारा बहुत अच्छा जाता है। प्रॉपर टाइम पे सारे काम अपने जो है वो ख़त्म हो जाते हैं और ये देखकर ना बहुत अच्छा लगता है। और आप ना चाहे आधा घंटा लेट उठ जाओ, उसी से दिन बहुत ही मैसी मैसी सा, अजीब सा, आ, मतलब ये लगने लग जाता है अपने आप में, पता नहीं हम कितना लेट हो गए हैं, हमारा ये काम भी नहीं हुआ, हमारा वो काम भी नहीं हुआ। और उस एक आधे घंटे एक घंटे के अंतर से अगर हम टाइम से पहले उठ जाते हैं ना तो वही काम, सारे काम टाइम से हो जाते हैं। नहाना धोना टाइम से हो जाता है, अपना खुद का केयर भी हम जो कर पाते हैं वो भी हम एकदम प्रॉपर टाइम से कर लेते हैं। और सच में ये चीज़ ना कभी ट्राई करके देखना, मैं तो ट्राई करती हूँ, आप लोग जो ट्राई नहीं करते वो ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत अच्छा लगता है। और जब टाइम से काम ख़त्म हो जाता है ना तो और भी अच्छा लगता है। और गर्मियों में तो आजकल ना इतनी चिपचिपी गर्मी है, भयंकर गर्मी जिसे कहते हैं ना, वो गर्मी है। तो इस टाइम पे भी ना कपड़ा वगैरह हर चीज़ पे लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और मैं यहाँ पर है ना, वरुण ने अपना एक प्रोजेक्ट बनाया था तो उसी की ना हैंड राइटिंग मैं आपको दिखा दूँ कैसा ये ड्राइंग उसने देखी कैसी बनाई है। और उसकी हैंड राइटिंग ये देखो, धीरे धीरे उसकी हैंड राइटिंग में सुधार आ रहा है। पहले तो बहुत ही ज़्यादा <laughs> गंदी हैंड राइटिंग थी, पता नहीं क्यों पेंसिल से तो फिर भी आज भी वो इतना ही गंदा लिखता है, पहले से तो ठीक है लेकिन फिर भी पेन से बहुत अच्छा लगता है लिखता है, और पेंसिल से इतना अच्छा जो है वो नहीं लिख पाता।
तो लग गई अपनी क्लीनिंग वगैरह करने के लिए। आंधी में दिखाऊंगी डेली बेसिस पे आजकल कितना रेत जो है वो इकट्ठा हो जाता है। तो ये देखिए यहाँ पर बहुत सारा रेत जो है वो इकट्ठा हो जाता है। और मैं फिर क्या करती हूँ आजकल, पहले तो क्या होता था जब मैं शाम को बच्चों को लेकर जाती थी बाहर तो मैं आ, सिर्फ जाली का दरवाज़ा बंद करके जाती थी, लकड़ी वाले दरवाज़े जो है वो खुले छोड़ कर जाती थी। तो आ, क्या होता था कि ऊपर का रहना, ऊपर के रहने में गर्मी बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो जाली खाली लकड़ी का दरवाज़ा खोल देने से ना अंदर की भभकी जो बनती है, अंदर जो तपिश बनती है ना गर्मी की, वो ख़त्म हो जाती है थोड़ी बहुत। तो मैं खुले छोड़ के जाती थी, लेकिन आजकल उस चीज़ का भी वो नहीं रहा, क्योंकि डर बहुत ज़्यादा लगता है कि वापस आए तब तक तो पता चले सारे घर में धूल मिट्टी रेत जो है वो हो जाता है। होता बंद करने के बाद भी है, लेकिन फ़र्क रहता है। एक तो सब कुछ खुले में मतलब आ, मतलब सब कुछ खुला है और ऊपर से आंधी आंधी जो है वो आई जा रही है, और एक थोड़ा सा ये रहता है कि बंद है तो हल्का फुल्का रेत मिट्टी जो है वो अंदर जाती है, बस इसीलिए। अब मैं करूँगी पोछा वगैरह लगाऊंगी मैं। पोछा लगाने के बाद फिर मैं नहाऊंगी, अपने हेयर वॉश करूंगी। और हेयर वॉश करने के बाद क्योंकि चिपचिपी गर्मी है, बालों में जो है अजीब सा पसीना पसीना सा जो है वो हो जाता है। और पोछा लगाने से पहले मैं एक दो बार क्या करती हूँ, क्योंकि दिन में भी कभी कभी बच्चे कभी कुछ गिरा देते हैं, कभी कुछ गिरा देते हैं, तो वो पोछा लगता है ना दिन में भी। तो मैं एक बार सुबह पोछा लगाने से पहले एक दो बार बच्चे को उसको अच्छे से जो है वो वॉश कर लेती हूँ पोछे को। यहाँ पर जो है सामने जो ये दरवाजे जो लगे हुए हैं ना, ये ड्रॉर वगैरह हैं, यहाँ पर जो है तो थोड़े बहुत चाय के दाग धब्बे और कुछ पानी के दाग धब्बे जो है वो हो गए थे। तो मैंने इसको थोड़ा सोचा विम लिक्विड से थोड़ा सा इसको साफ़ कर देती हूँ, अदरवाइज़ वो अगर नहीं करेंगे तो ये दाग धब्बे अलग से ना दिखाई देते हैं। अच्छा, एक कमेंट जो वो ये आया था कि आ, आ, चलो रहने दो, मैं छोड़ देती हूँ, मैं कभी आपको दिखाऊंगी ना तभी उस कमेंट के बारे में मैं ज़िक्र करूँगी, क्योंकि ऐसे बिना कुछ दिखाए और प्रूफ करना चीज़ें या किसी को दिखाना बताना वो मुझे बेतुका सा ही लगा फिर, तो उस बात को छोड़ते हैं। और कब नेक्स्ट व्लॉग में दिखाऊंगी या उसे नेक्स्ट व्लॉग में, जैसा भी जो भी कुछ भी होता है आ, मैं आप लोगों के साथ वो चीज़ ज़रूर शेयर करूँगी। अभी तो मैं कम से कम मैंने दो बार किचन में, किचन में तो मेरा लगता ही दो बार पोछा है, बिना दो बार पोछा लगे तो किचन साफ़ होता ही नहीं है। यहाँ पर लगाऊंगी और फिर उसके बाद बालकनी वगैरह साफ़ करूँगी। बालकनी भी आजकल क्या है कि बिना धोए तो बालकनी में भी काम चलता ही नहीं है, क्योंकि ये जो भरवा रखा है ना, ये टाइल्स के बीच में ब्लैक ब्लैक क्या बोलते हैं पता नहीं, इसको बोलते हैं क्या बोलते हैं, तो ये जो भरवा रखा है ना इसमें
To my hello guys, welcome to my new vlog. Guys, मैं स्कूल में जीत के आया हूँ गोल्ड मेडल और ये सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट।
सर्टिफिकेट फर्स्ट डिवीज़न है।
मम्मी ये बहुत प्रीमियम है, ये जो लगा हुआ है बहुत ज्यादा।
हम्म, कैसा लग रहा है वरुण?
बहुत अच्छा।
हाय।
दो मेडल हो गए मेरे पास टोटल, एक ब्राउन्स का और एक गोल्ड का।
<laughs> हम्म हम्म,
मेरे को ये गोल्ड, मेरे को ये गोल्ड का मेडल, मेडल किसमें मिला था?
ऐसे ही मेहनत करना
फर्स्ट डिवीजन के लिए।
डिवीजन की। हम्म, चल अब फटाफट से अपनी बुक निकाल ले। और इस वक्त जो है शाम का टाइम हो गया होगा और आपको बाहर अंधेरा दिख रहा होगा क्योंकि बाहर की लाइट मैंने बंद नहीं की है, ऑलरेडी लाइट जा चुकी है। और मैं यहाँ पर जो हिमांक आराम से बैठकर थोड़ी देर मैंने इसको फ़ोन दिया क्योंकि वो वरुण को पढ़ाने नहीं दे रहा था। वरुण ट्यूशन से आ गया है और मैं भी थोड़ा बहुत अब इसको पढ़ा रही हूँ बैठ के। और वरुण हिमांक की जो है तबीयत जो है पहले से आ, मतलब क्या बताऊँ, दिन में जब ये स्कूल से आया ना उस टाइम इसको हल्का फुल्का बुखार था और जैसे ही स्कूल से आया उसको लूज मोशन लग गए, फिर साथ साथ में इसको उल्टियाँ भी लग गई। तो मैंने इसको तब से जब ये सब स्कूल से आया ना तभी से जो है इसको एसी में लिटा कर रखा हुआ और इस वक्त भी बहुत तेज़ जो है वो बुखार था, लेकिन इसके साथ साथ जो है वरुण को पढ़ाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। और अभी ये देखिए आंधी देख सकते हैं आप, इस वक्त कितनी तेज़ शाम का ये टाइम है, कितनी तेज़ जो है वो आंधी आई हुई है और इस आंधी के साथ वही धूल मिट्टी <laughs> बहुत ज़्यादा बुरा हाल जो है वो हो गया। तो आप सुबह देखिए, सुबह भी जो है बहुत अच्छे से क्लीनिंग फिर से जो है वो करनी पड़ेगी। और अभी जो है वरुण को पढ़ा के और हिमांक जो है उसको थोड़ा बहुत कुछ खिलाया पिलाया है। और उसको मैंने सोचा था कि मैं उसके लिए नारियल पानी लेने जाऊं, वो कुछ ऐसे खा पी भी नहीं रहा है, हल्का फुल्का थोड़ा बहुत कुछ खा रहा है। लेकिन फिर आपने देखा इतनी तेज़ आंधी वगैरह जो है वो आ गई है, तो फिर मैं जा नहीं पाई क्योंकि फिर बीच में लाइट भी चली गई थी, सिर्फ इन्वर्टर की लाइट थी और इतने भरे अंधेरे में बच्चे को घर में अकेला मैं छोड़ना नहीं चाह रही थी दोनों बच्चों को, क्योंकि आंधी बहुत ज़्यादा तेज़ जो है वो आ रही थी। और यहाँ पर जो है खाने वगैरह की तैयारी शाम की अपनी कर लेते हैं और दोपहर से लेकर शाम तक के बर्तन भी थोड़े बहुत रखे हैं, बच्चों के लंच बॉक्स भी रखे हैं और सुबह के बर्तन भी मैंने नहीं लगाए हैं। तो साथ साथ में जो है अपने ये बर्तन भी जो है वो लगा लेते हैं और लगाने के बाद जो है उसके बाद अपना कुछ देखेंगे, क्योंकि मैं फ्रिज में जब देखती हूँ ना, एक कुछ भी सामान लाने से पहले एक बार फ्रिज में चेक कर लेती हूँ कि कोई सी सब्ज़ी बची है या नहीं बची है। और वैसे भी मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं ताज़ा सब्जियाँ लूँ, एक्स्ट्रा मैं कोई भी सब्ज़ी नहीं लेकर आती। आलू या प्याज जो होते हैं ना वो तो थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा लेती हूँ, लेकिन बाकी कोई भी सब्ज़ी आधा, सारी सब्जियाँ मैं क्या करती हूँ आधा आधा किलो करके लेती हूँ, क्योंकि मान लो आज एक सब्ज़ी किलो लेकर आऊँ, आज भी वही सब्ज़ी बनाई है, कल भी वही बनाऊँ, या तीन दिन छोड़ के दो दिन छोड़ के बनाऊँ, तब तक वो सब्ज़ी जो है वो बासी बासी अजीब सी जो है वो हो जाती है, ता, ताजगी नहीं रहती उस चीज़ में। तो वो चीज़ मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद है। अब आप ये मान के चलिए मैं आधा किलो भिंडी लेकर आई थी, आधा किलो भिंडी मेरे घर में दो बार बनी है, उसमें जो है मतलब दो कटोरी सब्ज़ी बनती है, तो उसमें मैं अभी तीन चार प्याज भी डाल दूँगी छोटे छोटे काट कर, तो हमारा काम जो है वो चल जाएगा। तेल हमारा गर्म हो गया, उसमें सबसे पहले मैंने लगाया पानी का छींटा, ताकि जो सरसों के तेल की स्मेल जो है खाने में ना आए या बाहर भी ना जाए। और यहाँ पर जब मैंने ज़ीरा डाल दिया था, फिर धनिया मैंने कूट के डाला, हींग मैंने डाल दी है। और ये तीन चार छोटे छोटे प्याज जो हैं मैंने लंबे लंबे जो है वो चॉप किए थे, वो बारीक काटे थे, वो डाल दिए। और रफली मैंने चॉप जो है वो टमाटर किए थे। अच्छा, मैं क्या करती हूँ, जब कोई भी ये भिंडी की सब्ज़ी बनाती हूँ ना, तो उसमें प्याज और टमाटर है या फिर मैं कोई मिक्स वेज बनाती हूँ तो उसमें भी प्याज टमाटर जो है मैं रफली चॉप करके ही डालती हूँ, छोटे छोटे चॉप करके मैं नहीं डालती हूँ। एक हरी मिर्च मैंने इसमें काट के रख दिया। इसको थोड़ी देर के लिए भूनेंगे, बाद में इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी, और पानी उसके बाद थोड़ी देर के लिए इसको ढककर जो है पकने के लिए छोड़ देंगे। अब ये देखिए पूरा नहीं पकाया है मैंने, थोड़ा बहुत ही पकाया मैंने, क्योंकि जब तक प्याज का कुरकुरापन और टमाटर का कुरकुरापन अच्छे से नहीं आता ना, तब तक वो जो है भिंडी की सब्ज़ी अच्छी नहीं लगती है। यहाँ पर तड़का हो गया रेडी और भिंडी मैंने इसमें जी है वो दी है डाल। जब तक जो है ये सारा पकेगा तब तक मैं बच्चों के लिए खीरा वगैरह जो है वो काट के रख दूंगी। और ये देखिए भिंडी की सब्ज़ी हमारी हो गई है बन के रेडी। और इसी बीच जो आटा वगैरह भी मैंने लगा दिया है। अब बच्चों के लिए काटूंगी मैं खीरा, क्योंकि गर्मी में वाटरमेलन है, मतलब तरबूज है, खीरा है, इस तरह की चीज़ें जो है शरीर में पानी की पूर्ति जो है वो पूरी करते हैं। और बच्चों को ना बार बार टोकना पड़ता है, बेटा गर्मी है पानी पी लो, पानी पी लो। हमें ज़बरदस्ती पानी उनको देना पड़ता है, गर्मी है पानी पी लो। और बस आप भी हमारे साथ गर्मा गर्म जो है वो खाना खाइए। हम भी अभी गर्मा गर्म खाना खाएंगे और उसके बाद मैं बच्चों को पढ़ाऊंगी और फिर जो है कभी जाके जो है वो रेस्ट होने वाला है। अभी व्लॉग एंड करूंगी मैं यहीं पे। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। जो फर्स्ट टाइम विजिट कर रहा है लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। Thank you so much for watching my vlogs.